कि बीजेपी ने ही इन रेपिस को छुडाया जिनोंने बिल्खिस बानों से जुलुम किया बीजेपी के लोगों ने उनके गलों में गुलाब का हार दाला और इससे बीजेपी की महिलाओं के लिए जो लडाई है जो इंसाफ की बात करती है वो बीजेपी एक्सपोस हो जाती ह बिल्खिस बानों आमला राय निये बीजेपी के काटा कुको कोर्डेर आसा दुद दिन वेसी शेषाते बील्खिस बानों आमलाई सुप्रीम कोटर राये खुशी प्रकाश कोरे चेन एयाए येमाएउं सभफोती आसा दुद दिन वेसी बीजेपी के कटाफ़को करे तिनी बलेन बीजेपीर आमले एई कांडो संकुरित होये छे बुंग बीजेपी एई घटो नाके प्रस्ट्रोय दिये छे तिनी आशा करेन आगामी दिने कुनो सरकार कुनो धस्टो के एभाबे रहाई देबेनना नरेंचो मोदे सरकारेर उचेत बिलकिस बानों काचे खमा चावा बीजेपी आपरादी तेर छेड़े दिये छे बिलकिस बानों नेविचार पेचेन बोले खुशी बेक्तो करेचेन ए आई-माई-म शभपती आसाद उद दिन वेशे मोडी थे वो उन्होंने उन खातियों का साथ दिया था रेपिस का साथ दिया था बिलकिस बानों का रेप हुआ उनकी मासुम बच्ची का खतल हुआ और बिल्खिस बानों ने ये ललाई खुच से लड़ी इनसाफ के लिए अपने इनसाफ के लिए तो जो उस वक्त जो बीजेपी नेरंदर मोडी मुक्यमंत्री थे उस जो माहूल था गुजरात में बड़ा ही खराब माहूल था तो इसी लिए इस ट्रायल को महरास्तरा में शिफ्ट किया गया और ये बात आपको याद रखना चाहिए कि बीजेपी ने ही इन रेपिस को छुड़ाया जिनोंने बिल्खिस बानों से जलुम किया बीजेपी के लोगों ने उनकी गलों में गुलाब का हार दाला और इससे बीजेपी की महिलाओं के लिए जो लड़ाई है जो इनसाफ की बात करती है वो बीजेपी एक्सपोज हो जाती है दूसरा पाइंट उसमें ये है कि आज कोट ने क्या कहा सुप्रिम कोट ने सुप्रिम कोट ने कहा जा स्टेट ऑफ गुजराद एक्टेट इन कॉम्पलिसिट विजेपी की सरकार रेपिस के मदद करने का काम कर रही थी और ये बात आप भी जानते हैं कि उसमें बीजेपी के दो मलेज ने बीजेपी के दो मलेज ने ये एंडॉर्स किया के इन रेपिस को छोड़ दिया जाए और एक बीजेपी के मलेज ने उनको संसकारी भी कहा था आज सुप्रीम कोर्ट ने ये साफ कर दिया कि गौर्मेंट अफ गुजराद जो बीजेपी की सरकार है वहाँ पर उन्होंने बिलखिस बानों के रेपिस को छोड़ने में मदद की फ्री किया और जबकि उनके पास ये अख्तियार नहीं था मैं सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का विलकम करता हूँ खेर मुखदम करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मुस्तक्बिल में फूचर में कोई भी सरकार इस तरीखे से आक्ट नहीं करेगी जिससे रेपिस को छोड़ दिया जाए रेपिस्ट जो होते हैं महिलाओं के उनको ये मालू होना चाहिए कि उनके पास कोई इम्यूनिटी नहीं है और अगर कोई रेपिस्ट समझ रहेगा कि मेरे पास एक रूलिंग पार्टी का आडियोलिजी का मैं मानने वाला हूँ तो मुझे उस सरकार छोड़ देगी वो उनको ये समझ जाना चाहिए कि पॉलिटिकल एडियोलिजी से आपको नहीं छूट मिलेगी और आखरी बात ये है कि इस तमाम चीजों में हम यूनियन होम मिनिस्ट्री के रोल को भूल जा रहे है यूनियन होम मिनिस्ट्री के आज जो वजीर है जनाब अमीच शाह उन्होंने अप्रूबल दिया था इनका रिमिशन और अप्रिमेचर रिलिस्ट के लिए और एक जुलाई 11-1222 का लिटर है यूनियन होम मिनिस्ट्री का हम पूछना चारे कि क्यों अमिजशा की हुमिनिस्टी नी स्रागलेटर दिया तो इससे बात साथ जाहिर होती है कि नरेंदर मोडी जो नारी शक्ती की बात करते है ये सिर्फ जुमले वाजी है और इन्हों ने यहाँ पर विल्खिस बानो के रेपिस को छोड़ने का जो काम किया इस से एक्सपोस होते है बताईए बुल्डोजर कहां चला गया ठोक देंगी पॉलिसी कहां चले गई बीजेपी विल्खिस बानो के रेपिस को छोड़कर बीजेपी आज रेपिस के साथ खड़ीवी है चाहे वो सरकार में हो सेंटर में हो ये स्टेट में हो बीजेपी की सरकार ने इनको छोड़ा और क्यों छोड़ा एलेक्शन से पहले छोड़ा गुजरात के विदान सपा के चुनाओं से पहले अब बीजेपी इस जज्जमन्ट के बाद खामोश क्यूं है बीजेपी? आद बीजेपी को खामोश昨 drinks दोडनी चाहिये हम ये डिमांड करते हैं कि बीजेपी और नरेंदर मोडी की सरकार बिलखिस बानों से माफी चाहे बिलखिस बानों से माफी चाहे क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ये कहे दिया है कि आप माने सुप्रीम कोर्ट के वर्ड्स क्या है तो मेरा डिमांड ये है कि नरेंदर मोडी की सरकार बिलखिस बानों से माफी मांगे उनको अपॉलिजाइस करें